तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के बुक से टोटल छः चैप्टर, याद रखिएगा छः चैप्टर यानी कि अट्ठाईस से लेकर तैंतीस चैप्टर तक के सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी कि सारे रिटन क्वेश्चन को आज के इस वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। मतलब पूर्ण रूप से कंप्लीट होगा। जितना भी क्वेश्चन आप लोगों के बुक में इन सभी चैप्टर से रिलेटेड पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चन का आंसर आज के इस वीडियो में पूर्ण रूप से कंप्लीट हो जाने वाला है। हर एक क्वेश्चन का आंसर मैं आप लोगों को बताऊंगी और मैं पूरे यकीन के साथ कह सकती हूँ कि आज के इस वीडियो में जितना भी question answer कराने वाली हूँ इसमें आप लोगों को एक परसेंट भी डाउट नहीं होगा। इसलिए नहीं होगा क्योंकि आप लोग ऑलरेडी चैप्टर पढ़े हैं, चैप्टर पढ़े हैं तो कोई टेंशन ही नहीं है आप लोगों को। लेकिन अगर आप लोग चैप्टर नहीं पढ़े हैं और उसके बाद से बोल रहे हैं कि मुझे ये डाउट है, ये क्वेश्चन का आंसर मुझे समझ में नहीं आया, तो समझ में नहीं आना तो लाजमी है ना, समझ में नहीं आएगा क्योंकि आप लोग चैप्टर नहीं पढ़े हैं। तो अगर आप लोग चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर पढ़ें। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दी हूँ, वहाँ पर हर एक चैप्टर को एकदम बेहतरीन ढंग से पढ़ाई हूँ। आप लोग लिंक पर क्लिक कीजिएगा, जैसे ही लिंक पर क्लिक करेंगे प्रत्येक वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा हर एक चैप्टर का, और हर एक चैप्टर को एकदम बेहतरीन ढंग से पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा। और तब ये जितना भी question answer करा रही हूँ ना, ये हर एक question answer को करेंगे तो आप लोगों को एक परसेंट भी डाउट नहीं होगा, एकदम बेहतरीन ढंग से समझ में आएगा। ठीक है, तो I hope आप लोग पढ़ लिए होंगे। पढ़े हैं तो एक परसेंट भी डाउट नहीं होने वाला है, मैं पूरे यकीन के साथ कह सकती हूँ। और आप लोग कमेंट में लिख कर ज़रूर बताइएगा अगर कोई डाउट होगा तो। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर ट्वेंटी एट से लेकर थर्टी थ्री। चैप्टर नंबर अट्ठाईस का नाम जो है वो है mai_university me, जिसके राइटर एहसान दानिश है। ये एक खुदनविस्त है। fasana_e_ajaeb ये एक दास्तान है जो कि मिर्ज़ा रजब अली बेग सुरूर द्वारा लिखा गया है। quarantine राजेंद्र सिंह बेदी, इस चैप्टर को किसने लिखा है? राजेंद्र सिंह बेदी ने लिखा है। खुद खुदनविस्त क्या है, दास्तान क्या है, अगर आप लोग चैप्टर नहीं पढ़े होंगे तो आप लोग के माइंड में डाउट आ रहा होगा। ठीक है, तो इसीलिए तो मैं बोल रही हूँ पहले चैप्टर पढ़ लें। वहाँ पर हर एक चीज़ बताई हूँ कि खुदनविस्त किसे कहते हैं, दास्तान किसे कहते हैं, नज़्म क्या है, ठीक है, खुतबा किसे कहते हैं, क़ता तारीख़ क्या है, ये हर एक चीज़ बताया गया है। अगर आप लोग पढ़ें तो खैर आप लोगों को तो पता ही होगा। चैप्टर नंबर थर्टी वन का नाम है kamil inqalab, जिसके राइटर जो है मतलब कि ये खुतबा है, उपदेश है ये, और इसके उपदेश देने वाले कौन है, वो है जयप्रकाश नारायण। और थर्टी टू का नाम है shikaste_zinda_ka_khwab, जो कि जोश मलीहाबादी द्वारा ये नज़्म लिखी गई है। आवारा, ये जो नज़्म है किसके द्वारा लिखी गई है, तो इसरारुल हक मिजाज के द्वारा लिखा गया है। ठीक है, तो ये टोटल छः चैप्टर है। चलिए हर एक चैप्टर के question answer को एकदम पूर्ण रूप से कंप्लीट करते हैं। तो now without any delay let's go to start. तो फाइनली जैसा कि हम लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है यहाँ पर मुख्तसर तरीन सवालात, यानी कि वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस है ये। और ये चैप्टर नंबर ट्वेंटी एट का है, चैप्टर नंबर ट्वेंटी एट। सबसे पहले हम लोग अट्ठाईसवें चैप्टर का question answer करेंगे, फिर उनतीसवें, फिर तीसवें, इकतीसवें, बत्तीसवें, तैंतीसवें, एक एक करके हम लोग सारा कंप्लीट करेंगे। तो देखिए मुख्तसर तरीन सवालात में सबसे पहला सवाल पूछा गया है कि मेमार किसको कहते हैं। चैप्टर पढ़ाई हूँ और आप लोगों को पता होगा कि राज मिस्त्री को कहते हैं मेमार। ठीक है, ये हो गया जवाब। आगे बढ़ते हैं।
दूसरा सवाल देखते हैं। दूसरा सवाल यहाँ पर पूछा जा रहा है कि बुद्धू कैसा मिस्त्री था? बुद्धू कैसा मिस्त्री था? तो बुद्धू शरीफ और मेहनती मिस्त्री था। तीसरा सवाल, रेहट पर मजदूर की मजदूरी कितनी थी? तो आप लोगों को पता होगा रेहट पर मजदूर की मजदूरी जो थी ना वो बारह आने की थी, बारह आना मिलता था। पूरी कहानी मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कैसे जो है ना यूनिवर्सिटी में काम करते थे एहसान दानिश, पूरी की पूरी कहानी आप लोगों को पता है। और अगर आप लोग पूरा चैप्टर पढ़े हैं देन आप लोगों को क्वेश्चन समझने में तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी। चौथा सवाल देखते हैं। चौथा सवाल है कि रेहट से क्या मुराद है? रेहट कुएं से पानी निकालने वाला एक आला है जिसमें पहिए लगा रहता है। क्या है रेहट? पानी, कुएं से पानी निकालने वाला आप यूँ कह सकते हैं एक सिस्टम है, एक मशीन आप कह सकते हैं जिसमें क्या लगा रहता है? पहिया लगा रहता है। ठीक है। पांचवा सवाल, रत्ता कौन था? आप लोग जानते हैं रत्ता रेहट पर काम करने वाला एक मिस्त्री था जो कि बहुत हट्टा-कट्टा आदमी था, खूबसूरत इसका आप बोल सकते हैं चेहरा था, गठीला बदन, पूरी हर एक चीज़ मैं आप लोग को बताई हूँ। आगे बढ़ते हैं फटाफट। आप लोग खुद से ही आंसर लिख सकते हैं, चैप्टर पढ़े हैं तो ज़रूरी नहीं कि जिस तरह से जवाब लिखा है इसी तरह से आप लोग लिखेंगे, जी नहीं, आप लोग खुद से लिख सकते हैं। आंसर तो आप लोग को पता ही है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि एहसान दानिश ने किस यूनिवर्सिटी में मजदूर का काम किया? तो एहसान दानिश जो है ना लाहौर यूनिवर्सिटी में मजदूर का काम किए थे और उसी लाहौर यूनिवर्सिटी की कहानी बताए हैं। सातवां सवाल है कि रेहट चलाने का काम किस जानवर से लिया जाता था? तो रेहट चलाने का काम बैल से लिया जाता था, ठीक है, लेकिन बैल के जगह यहाँ पर कौन काम करता था? रत्ता और एहसान दानिश खुद, ठीक है। आठवां सवाल कि रत्ता की निगाहें ममनूनियत से क्यों झुक गई थी? तो रत्ता की निगाहें ममनूनियत से इसलिए झुक गई कि एहसान दानिश ने उसकी जगह एक घंटा काम कर देने का वादा किया था। मतलब रत्ता की निगाहें ममनूनियत से इसलिए झुक गई क्योंकि एहसान दानिश जो है ना रत्ता की जगह एक घंटा काम करने का वादा किया था। मतलब कि एहसान दानिश जो है ना वो बोले कि कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे जगह एक घंटा काम कर लूँगा, कोई बात नहीं है, ठीक है। तो इस वजह से काफ़ी खुश भी हुआ रत्ता और उसकी निगाहें झुक गई एहसान दानिश के सामने। ये सारी बात थी। आगे बढ़ते हैं। नौवां सवाल है कि हरनौटा किसको कहते हैं? तो खूबसूरत और गठीले बदन के नौजवान को क्या कहते हैं? हरनौटा कहते हैं। मुंशी के लड़के ने क्यों काम छोड़ दिया? तो खून का दस्त आने की वजह से मुंशी के लड़के ने काम करना छोड़ दिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। मुख्तसर सवालात स्टार्ट हो रहा है, यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन, जिसका आंसर आप लोगों को पांच लाइन में लिख देना होता है। पाँच छः लाइन में लिख देंगे तो आप लोगों को फुल मार्क्स मिल जाएगा। पहला सवाल देखिए, रेहट के पानी से कौन कौन से काम लिए जाते थे? जवाब में लिखा हुआ है कि रेहट के पानी से कई काम लिए जाते थे। रेहट के पास से एक नाली निकलती थी जो हौज़ में जाती थी। साइड में एक हौज बना हुआ था। मान लीजिए यहाँ पर रेहट है तो इसी के बगल में हौज, बहुत बड़ा हौज बना रहता था जिसमें पानी इसमें इकट्ठा किया जाता था पानी। और बड़ा हौज जो था और हौज में जाती थी, हौज बड़ा था यानी कि बहुत बड़ा था और हर वक्त पानी से भरा रहता था। इस हौज के पानी से ईंटें भिंगाई जाती थी, गाढ़ा और चूना भी बनाया जाता था और दीवारों पर भी छिड़का जाता था। तो ये सारे काम लिए जाते थे हौज के पानी से और उसी हौज में पानी भरने का काम एहसान दानिश और रत्ता करते थे। हमेशा उस हौज को भरे रखना था और इसी वजह से रेहट चला चला कर वो पानी निकालते थे और भरते रहते थे। दूसरा सवाल है कि रत्ता की मौत कैसे हुई? तो रत्ता एहसान दानिश के साथ रेहट पर काम करता था। रेहट का काम दरअसल बहुत मेहनत तलब था। इस काम इस काम को बैल किया करते थे, लेकिन बैल नहीं मिलने पर यह काम आदमी से लिया जाता था। रत्ता अपने घरेलू मजबूरी की वजह से रेहट चलाने का काम करता था, लेकिन कुछ ही दिनों के बाद उसके पेट में दर्द होने लगा, लेकिन मजबूरी थी, वह भी काम पर जटा रहा। आखिरकार वह तीन चार दिन तक काम पर नहीं आया। फिर मालूम हुआ कि उसे तीन चार खून के दस्त आए और बस दुनिया को खैरबाद कह गया। मतलब कि चार, तीन चार दिनों तक वो काम पर नहीं आया और फिर बाद में मालूम क्या चला एहसान दानिश को और सभी लोगों को पता चला कि उसको तीन चार खून के दस्त आए और उसके बाद से उसका इंतकाल हो गया। ये सारी बात थी, पूरी कहानी आप लोग जानते हैं। आगे बढ़ते हैं। आप लोग चाहें तो इससे और लंबा कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ आप लोगों को यहाँ पर क्या बतानी है कि रत्ता की मौत कैसे हुई, ये आप लोगों को बताना था। तो आप चाहे तो इस तरह से भी लिख सकते हैं, नहीं तो अपने हिसाब से अपनी भाषा में लफ्ज़ों को सजाकर लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तीसरा सवाल, तीसरा सवाल है कि एहसान दानिश अपनी यादगार के बतौर क्या छोड़ना चाहते थे? तो एहसान दानिश अपनी यादगार के तौर पर पढ़ने लिखने से मुताल्लिक़ कई चीज़ें छोड़ना चाहते थे। चूँकि वह जिस यूनिवर्सिटी में मज़दूर की हैसियत से काम कर चुके थे, फिर अपनी मेहनत से पढ़ लिख कर या प्रोफेसर बने और उसी यूनिवर्सिटी में मुमतहिन बनकर आए, तो उनको माज़ी की याद आई और वह चाहते थे कि मैं एक मज़दूर यूनिवर्सिटी बनाऊं और अगर ज़िंदगी ने मौका दिया और हालात मुआफ़िक रहे तो अपनी तसानीफ़ के अलावा वह एक आला मयार की लाइब्रेरी कायम करेंगे और यादगार के तौर पर एक यूनिवर्सिटी भी कायम करेंगे। ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं। चौथा सवाल, मुसन्निफ़ तका तकान लिख दिया गया है, थकान यहाँ पर रहेगा, क्या रहेगा? थकान। मुसन्निफ़ जो है ना, यानी कि राइटर एहसान दानिश, थकान मिटाने के लिए क्या तरकीब करते थे? तो मुसन्निफ़ ने थकान मिटाने के लिए अपना एक मामूल बना लिया था। जब वह रेहट चलाते चलाते थक जाते और काम से फ़ारिग होकर हो, हो जाते थे तो पहले पूरे बदन में अच्छी तरह तेल मालिश करते थे, फिर पानी गर्म करते और उसी गर्म पानी से अच्छी तरह गुस्ल किया करते थे। यहाँ पर करता था लिखा गया है, लेकिन किसी को भी रिस्पेक्ट देना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, इसीलिए मैं करते थे पढ़ रही हूँ, ठीक है। तो क्या हुआ ये यहाँ पर, जब मुसन्निफ़ यानी कि एहसान दानिश दिन भर रेहट चलाते रहते थे और काम से थक जाया करते थे और काम से फुर्सत मिलने के जब बाद जब वो घर पर आते थे तो पूरे बदन में अच्छी तरह तेल से मालिश किया करते थे, पानी गर्म करते थे और उसी गर्म पानी से अच्छी तरह गुस्ल किया करते थे, नहाते थे। और इस अमल से इस अमल से मुसन्निफ़ के दिन भर की थकावट दूर हो जाती थी और जिस्म फूल की तरह हल्का और लतीफ़ हो जाता था। इन दिनों उसे महसूस होता था कि उसकी रगें तांबे की तारों में तब्दील हो गई हैं और बदन का गोश्त शीशे में बदल रहा है। ये सारी बात उनको महसूस होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तवील सवालात यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है ये, जिसका आंसर आप लोग को एक पेज नहीं तो डेढ़ पेज में लिखना होता है। तो सबसे पहला सवाल है कि किन औसाफ की बिना पर एहसान दानिश एक मज़दूर से मुमतहिन के अहदे पर पहुँचे, यानी कि कौन कौन सी वो खूबी थी एहसान दानिश के अंदर जिसके वजह से वो एक मज़दूर थे और मज़दूर से वो एक एग्ज़ामिनर के पोस्ट पर पहुँच गए, ठीक है। ये आप लोगों को बताना है क्या क्वालिटी थी एहसान दानिश के अंदर। जवाब देख लेते हैं। एहसान दानिश का एक मज़दूर से मुमतहिन बन जाना आम आदमी की कहानी की तरह इंसानी जदोजहद की एक सबक आमोज़ कहानी है। गुर्बत की वजह से एहसान दानिश को मज़दूरी वर्से में मिली थी। अपने नानिहाल कांधला में मज़दूरी करने के बाद वह तलाश मुआश में लाहौर चले आए और मम्मारों के साथ ईंट ढूँढने का काम करने लगे। मज़दूरों के बावजूद एहसान दानिश को पढ़ने लिखने का मज़दूरी के बावजूद भी एहसान दानिश को पढ़ने लिखने का इस कदर शौक़ था कि जब मज़दूर आराम करते थे तो एहसान दानिश किताबों के मुताले में मसरूफ़ हो जाते। रफ्ता रफ्ता मज़दूरी से तरक्की करके मेमारी से पहुँचे मेमारी तक पहुँचे, लेकिन बाद में यह काम भी तर्क कर दिए और उन्होंने रंग साजी, दफ्तर की चौकीदारी, फसल की कटाई, बागबानी और कुतुब फ़रोशी वगैरह का काम भी किया। बाद में लाहौर के मोहल्ला फिरंग में अपना ज़ाती कुतुब खाना मकतब, एक मिनट, दानिश के नाम से जो है ना एक मोहल्ला जो था, उस मोहल्ला का नाम आप लोग के बुक में बताया भी नहीं गया है, ठीक है। बस यहाँ पर आप लोग के बुक में बताया गया ना कि लाहौर में एक मोहल्ला था और उसी मोहल्ला में एहसान दानिश जो है ना अपना ज़ाती यानी कि पर्सनल लाइब्रेरी खोले थे दानिश के नाम से, बस इतना ही आप लोग के बुक में बताया गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। मेहनत व मज़दूरी के साथ मुताले के लिए वक्त निकालना, निकाल लेना गैर मामूली हौसला और हिम्मत की बात है। मतलब मेहनत और मज़दूरी के साथ ये सबसे बड़ी खूबी थी कि एहसान दानिश पढ़ाई के लिए वक्त निकाल लिया करते थे। फिर तंदुरुस्ती का ख्याल रखते हुए वर्जिश की तरह बदन पर तेल मालिश करना और गर्म पानी से गुस्ल करना आला मुकाम के जानिब परवाज़ की कोशिश है। मेहनत व मशक्क़त व मुसलसल जदोजहद ऐसे इंसानी औसाफ़ हैं जिनके सहारे एहसान दानिश ने दुनिया में अपने लिए आला मुकाम पैदा किया और यादगार के तौर पर कई तालीमी यादगार भी छोड़े। यह तालिब इल्मों के लिए एक हौसला अफजाई काम है, हौसला अफजा काम है, यानी कि ये जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए एक मोटिवेशन भर देने वाला यूँ कह सकते हैं काम है जो कि एहसान दानिश किया करते थे। साथ में पढ़ाई भी करना और प्लस मजदूरी भी करना, ये बहुत बड़ी बात थी। अब यहाँ से कवायद से क्वेश्चन पूछा गया है कि दर्ज ज़ैल मुहावरात के मानी वाज़ेह करते हुए जुमले बनाइए। यहाँ पर मुहावरा दिया गया है और इसका मानी आप लोगों को बताना है, प्लस जुमले में इस्तेमाल करना है, यानी कि सेंटेंस में यूज़ करके आप लोगों को बताना है। देखिए सबसे पहला मुहावरा क्या है, दांतों में उंगली दबाना, ये पहला मुहावरा है। यहाँ पर जुमला बना दिया गया है, कोई हैरतनाक बात सुनकर तुमने दांतों में उंगली दबा लिया। यहाँ से आप लोगों को पता क्या चल रहा है कि दांतों में उंगली दबाने का अर्थ होता है क्या, किसी बात को सुनकर या फिर किसी चीज़ को देखकर डर जाना। डर कर हम लोग दांतों में उंगली दबा लेते हैं कि अब क्या होगा, डर जाना। तो इट मीन्स दांतों में उंगली दबाने का मतलब हम यूँ निकाल सकते हैं कि हाँ, डर जाना कि अब क्या होगा, ठीक है। दूसरा मुहावरा है आँख बिछाना। मैंने मेहमानों के एजाज़ में आँखें बिछाई, ये जुमला बना दिया गया है। आँख बिछाने का मतलब क्या, बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट देना, दिल खोल कर रिस्पेक्ट देना, सम्मान देना, ठीक है, पूरे अच्छे तरीके से देखभाल करना। बात को पी जाना, शरीफ लोग नापसंदीदा बात को पी जाते हैं, ये जुमला बना दिया गया है, बिल्कुल सही बात है। बात को पी जाने का मतलब होता है सब्र करना, बहुत ही ज़्यादा सब्र करना, ठीक है। और शरीफ लोग नापसंदीदा बातों को पी जाते हैं, ये जुमला बनाया गया और बिल्कुल सही बात है। जो शरीफ लोग होते हैं अगर उनके ख़िलाफ़ कोई बात होती है तो उसको भी वो बर्दाश्त कर लेते हैं। और हर इंसान के अंदर सब्र होनी चाहिए। सब्र एक ऐसी सवारी है जो अपने सवार को कभी गिरने नहीं देती है, ठीक है। सब्र हर इंसान को करना चाहिए और ये खुदा का भी हुक्म है कि सब्र करनी चाहिए। मतलब जो इंसान सब्र करता है ना वो खुदा का बहुत प्यारा होता है। इसीलिए मैं आप लोगों से भी कहूँगी आप लोग सब्र कीजिए, कोई भी आपके ख़िलाफ़ कुछ भी बातें क्यों ना बोल रहा हो, सब्र करना ज़रूरी है। अगर आपको पता है कि मैं गलत नहीं हूँ तो सब्र करें।
ठीक है, सब्र का फल मीठा होता है, आप लोग खुद आजमाइएगा ज़रूर, ठीक है। ये बहुत बड़ी बात है, सब्र करनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, बात को पी जाना, ये तो हो गया सब्र करना। आंसू पी जाना मतलब सब्र करने वाले आंसू पी जाते हैं, मतलब ये उससे भी बड़ा हो गया, ठीक है। आंसू पी जाना का मतलब क्या, बर्द इसका भी मतलब यूँ कह सकते हैं बर्दाश्त करना। सब्र करने वाले आंसू पी जाते हैं, यहाँ पर जुमला बना दिया गया है, मतलब कि सामने देखकर व्यक्ति को ना लगे कि वो रो रहा है, ठीक है। आँख से आंसू भले ही ना निकले लेकिन अंदर से बहुत ज़्यादा दर्द सहना, मुश्किलों का सामना करना, देन उसको कहते हैं आंसू पी जाना, ठीक है। और उसके बाद से खाक का पेवंदा लगाना, तो खाक का पेवंदा लगा हुआ सामान निकाऊ नहीं होता है, ठीक है, निकाऊ बोल दे, बिकाऊ नहीं होता है यहाँ पर, ठीक है। तो ये जुमला बना दिया गया है। अब यहाँ पर दूसरा सवाल क्या पूछा जा रहा है उर्दू ग्रामर से कि दर्ज ज़ैल अल्फाज के ज़िद बताइए, यानी कि उल्टा लफ्ज़ बता देना है। तो गहरा का क्या होगा, गहरा का उथला, जो गहरा है, गहरा एक लफ्ज़ है, इसका उल्टा यानी कि ज़िद, अपोजिट वर्ड क्या कहलाएगा, उथला। गहरा का उथला, बीमार का सेहतमंद, लतीफ़ का, लतीफ़ का क्या हो जाएगा, कसीफ़, आशना का नाशना, शब का रोज़, हल्का का भारी, तारीफ़ का तौहीन। तो ये ज़िद हो गया, यानी कि विपरीतार्थक शब्द, अपोजिट वर्ड थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है क्वेश्चन, मुख्तसर तरीन सवालात से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। और ये चैप्टर समझिए कि चैप्टर नंबर ट्वेंटी नाइन है, क्योंकि ट्वेंटी एट तो कंप्लीट कर लिया, अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है क्या, ट्वेंटी नाइन चैप्टर का सवाल और मुख्तसर तरीन सवालात से स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहला सवाल है कि फ़रखंदा बख्त किसको कहा गया है? तो यमन के बादशाह को फ़रखंदा बख्त कहा गया है। ये दास्तान मैं आप लोगों को एकदम बेहतरीन ढंग से पढ़ाई हूँ। देखिए अगर आप लोग पढ़े नहीं हैं ना ये दास्तान तो ज़रूर पढ़िएगा। बादशाह की बेवकूफ़ी आप लोग को इस कहानी में पता चलेगी, इस दास्तान में पता चलेगी, पूरी कहानी क्या है आप लोग ज़रूर पढ़िएगा। बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग कहानी है, बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ाई हूँ, ठीक है, तो ज़रूर पढ़ें। और अगर पढ़े रहेंगे तो question answer भी आप लोगों को आसानी से समझ में आएगा। और वैसे ये question answer आप लोगों को समझ में आ रहा है कि नहीं, कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। और अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो देखिए ये बहुत गलत बात है, आप लोग लाइक कर दें, शेयर कर दें जितना ज़्यादा हो सके, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। दूसरा सवाल देखिए, साइल को क्या मिला? तो साइल को क्या मिला? साइल को ताज व तख्त मिला, बादशाहत मिली साइल को। साइल क्या बन जाता है? राजा बन जाता है, जबकि वो एक मांगने वाला रहता है। तो साइल को तख्त और ताज मिल गया। तीसरा सवाल क्या है? तीसरा सवाल है कि बादशाह सल्तनत छोड़कर कहाँ गया?
तो बादशाह जो है ना सल्तनत छोड़कर दूसरे शहर चला गया। अब ये साहिल को बादशाह बना दिया तो खुद तो उस शहर को छोड़ेगा ही ना। सौदागर ने बादशाह के साथ क्या सलूक किया? तो सौदागर ने बादशाह के साथ धोखेबाजी का सलूक किया। धोखा दे देता है बेचारा, जाकर बोलता है कि मेरी वाइफ की डिलीवरी होने वाली है, आप अपनी वाइफ को मेरे साथ भेज दीजिए, ठीक है। और बादशाह क्या कर देते हैं, अपने वाइफ को सौदागर के साथ भेज देते हैं और सौदागर यूँ लेकर फुर होता है ना कि वापस लौटता ही नहीं है। तो यहाँ पर धोखेबाजी करता है सौदागर बादशाह के साथ। पांचवा सवाल है कि बादशाह की बेगम किसके साथ गई? तो बादशाह की बेगम सौदागर के साथ गई। मुख्तसर सवालात स्टार्ट हो रहा है, यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल क्या है, बादशाह किस मिजाज का आदमी था? तो बादशाह बहुत अच्छे मिजाज का आदमी था, वह नेकी और इंसाफ को पसंद करता था। उसकी नेकी के वजह से पूरे मुल्क में अमन व अमान कायम था। उसके नेक सिफत की वजह से अवाम बादशाह को ये एक मिनट रुक जाएं, यहाँ पर फ़रखंदा बख्त यहाँ पर लिखना चाहिए था, फ़रखंदा बख्त, नेक सीरत, ठीक है, और खुदा दोस्त के नाम से भी जाना जाता था, वगैरह वगैरह अलकाब से पुकारे जाते थे। मतलब बादशाह को फ़रखंदा बख्त, नेक सीरत, यहाँ तक कि खुदा दोस्त के नाम से लोग पुकारते थे। कोई भी साइल जैसे ही कोई सवाल करता फ़ौरन उसकी फ़रियाद सुनी जाती और उसकी ज़रूरत को पूरा की जाती थी, ठीक है। यहाँ तक कि पूरे मुल्क के लोग उसे खुदा दोस्त के नाम से पुकारने लगे थे। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल है कि सौदागर ने बादशाह से क्या कहा? तो सौदागर ने बादशाह के साथ फ़रेब किया और कहा कि मैं एक ताजिर हूँ, काफ़िला बाहर उतरा है, मेरी बीवी को दर्द ज़ेह हो रहा है, यानी कि डिलीवरी का दर्द हो रहा है, दाई की तलाश में देर से देर से एक मिनट रुक जाए, मेरी बीवी की को दर्द ज़ेह हो रहा है, दाई की तलाश में देर से गदाई कर रहा हूँ, दाई मिलती नहीं है, आप बुज़ुर्ग आदमी हैं, मेहरबानी कीजिए और अपनी नेक बख्त बीवी को खुदा के वास्ते मेरे साथ जाने दीजिए ताकि मेरी बीवी को तकलीफ़ से निजात मिले। और इस तरह बादशाह जो है सौदागर को भेज देते हैं, मतलब अपनी बीवी को सौदागर के साथ भेज देते हैं और सौदागर लेकर फुर्र हो जाता है, उसकी बीवी को लेकर भाग जाता है। पूरी कहानी तो आप लोगों को पता ही है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल, बादशाह की परेशानी क्यों बढ़ गई? तो बादशाह की परेशानी बेगम के खो जाने की वजह से बढ़ गई। भाई उनकी बेगम खो जाती है, खो जाती है क्या, किडनैप करके भाग जाता है सौदागर। उसके बाद से सौदागर जो है आप लोगों को पता है फरेब देकर बादशाह की बीवी को ले गए, ले जाता है और काफ़िले के साथ दूर निकल जाता है, मतलब लेकर भाग जाता है। बादशाह दोपहर तक इंतज़ार करता रहा, लेकिन जब बेगम नहीं आई तो सोचा कि ख़ुद जाकर तलाश करना चाहिए, देखिए माजरा क्या है। मतलब बादशाह सोचे कि अभी तक सौदागर मेरी बीवी को नहीं लेकर आया तो मुझे खुद जाकर ढूंढना चाहिए। दोनों लड़कों के साथ दोनों लड़कों को साथ ले आए, यानी कि बादशाह अपने दोनों लड़कों को साथ ले लिए और तलाश में निकल गए। बहुत तलाश किया लेकिन सिवाय पाँव के निशान के सिवा कुछ न मिला। बहुत दूर बहुत दूर सयागर, एक मिनट, बहुत दूर सयाह गर्द उड़ती हुई देखी, लेकिन मजबूरन बच्चों के साथ लेकर उसी तरफ चल दिया। चंद कदम चला होगा कि रास्ता भूल गया और परेशानी परेशानियां बढ़ती चली गई। ये सारी बात थी। आगे बढ़ते हैं। चौथा सवाल, बादशाह के बच्चे कहाँ गए? तो बादशाह के बच्चे कहाँ गए? बादशाह की, एक मिनट रुक जाए। बेगम की तलाश में जब बादशाह अपने बच्चों के साथ चला तो एक दरिया किनारे पहुंचा। दरिया में न मिल न न पुल था न कश्ती थी। मजबूरन एक लड़के को दरिया के किनारे बिठाया और छोटे को कंधे पर लेकर दरिया में उतर गया। अभी आधा दरिया पार किया था कि दरिया के किनारे वाले लड़के को भेड़िया उठा ले गया और वह जब चिल्लाया तो मगर बादशाह ने जैसे ही उसकी तरफ देखा उधर से उसके कंधे पर से बच्चा गिर गया। इस तरह बड़े लड़के को भेड़िया ले गया और छोटे बेटे को दरिया में, छोटा बेटा जो है ना दरिया में डूबकर मर गया। ये पूरी कहानी आप लोगों को बताई हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। तवील सवालात। पहला सवाल है कि सौदागर क्या धोखा किया? सौदागर का धोखा बताना है। तो सौदागर ने जब एक साइल के तलब करने पर अपनी फितरी शराफत की वजह से ताज व तख्त उसके हवाले कर दिया और हुकूमत को छोड़कर वहाँ से हिजरत कर गया और नामालूम मंजिल की तरफ सफ़र करने लगा। कई दिनों पाया कई दिनों पा प्यादा सफ़र करने के बाद बादशाह अपनी बीवी बाल बच्चों के साथ एक शहर में पहुंचा और एक मुसाफिर खाने में क़याम किया। किसी तरफ उसके एक सौदागर मुसाफिर खाने में वारिद हुआ। बादशाह उसकी बेगम से मुलाकात किया। बेगम गरचा सफ़र की थकी हुई थी लेकिन उनकी खूबसूरती छुप नहीं सकी। सौदागर बादशाह की बेगम से फरिफ्ता हो गया और उसको हासिल करने का हैला सोचने लगा। और फिर क्या हुआ, उसके साथ सफ़र जो है ना सौदागर बादशाह से सौदा बादशाह से सौदागर मुखातिब हुआ और नहायत मायूसी से कहने लगा कि मैं एक सौदागर आदमी हूँ, बाहर मेरा काफ़िला उतरा हुआ है, मेरी बीवी हामिला है, वज़े हमल करीब है और बच्चे की वलादत होने वाली है, मेरी बीवी दर्द ज़ेह में मुब्तला है, देर से दाई की तलाश कर रहा हूँ लेकिन कोई दाई नहीं मिल रही है। आप बुज़ुर्ग और नेक आदमी हैं, मेरे साथ मेहरबानी कीजिए और बेगम को मेरे साथ जाने दीजिए ताकि उनकी मदद से मेरी बीवी को दर्द ज़ेह की तकलीफ़ से निजात मिले, वरना मेरी बीवी मुफ्त में मारी जाएगी। और सौदागर की चरब ज़ुबानी से बादशाह बहुत मुतासिर हुआ और सौदागर के धोखे में आ गया। सौदागर जो बातें कही थी वह सब बातें फ़र्ज़ी थीं और उसकी बातों का हकीकत से कोई वास्ता नहीं था। वह दरअसल उनकी झूठी बातों के बहाने से बादशाह की बेगम को अगवा कर ले जाना चाहता था। बादशाह नेक और शरीफ इंसान थे। बादशाह सौदागर के धोखे में आ गए और अपनी बीवी को उसके साथ दे मतलब भेज दिए। उसके बाद से सौदागर ने बाहर जाकर बेगम को बहाने से घोड़े पर बिठाया और ले उड़ा, यानी कि लेकर भाग गया। और बेगम भी सौदागर के हीले और फितने को नहीं समझ सकी और सौदागर के दाम में आ गई। आखिर जब बात समझ में आई तो खूब चीखती चिल्लाई, लेकिन उसकी गरियावज़ारी काम न आई और वह सौदागर बेगम को लेकर बहुत दूर निकल गया, यानी कि बेगम को लेकर भाग गया। यहाँ तक हो गया चैप्टर नंबर 29 कंप्लीट, ठीक है, 29 भी कंप्लीट हो गया है ना। अब बात करते हैं चैप्टर नंबर 30, तीसवा चैप्टर स्टार्ट हो रहा है यहाँ से। तीसवें चैप्टर का question answer स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मुख्तसर सवालात, मुख्तसर तरीन सवालात है। पहला सवाल है कि quarantine अफसाने में किस वबा का ज़िक्र है, यानी कि किस बीमारी का ज़िक्र है quarantine नाम के अफसाने में। तो देखिए आप लोगों को पता ही है ना कि quarantine अफसाने में प्लेग नामक बीमारी का ज़िक्र है, ठीक है। तो लिख देना है आप लोगों को quarantine अफसाने में प्लेग की वबा का ज़िक्र है। दूसरा सवाल, चूहों से बचने की तलकीन करने वाले इश्तहार उन्वान में लोगों ने किस बात का इजाफ़ा किया? तो असल इश्तहार था ना चूहा ना प्लेग, और इजाफ़ा किया गया न चूहा ना प्लेग ना quarantine, यानी कि ना quarantine को इजाफ़ा कर दिया गया दिया गया था। पहले जो नारा था ना, आप यूँ कह सकते हैं, वो ये था कि ना चूहा ना प्लेग, लेकिन लास्ट में क्या जोड़ दिया गया, ना quarantine, यानी कि ना चूहा ना प्लेग ना quarantine. तीसरा सवाल कि quarantine अफसाने के किरदार डॉक्टर का असल नाम क्या था? तो quarantine अफसाने के किरदार डॉक्टर का असल नाम था रेवरेंड मुंतलाबे, ठीक है। पूरी कहानी मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ, चैप्टर पढ़े हैं आप लोग और हर एक चीज़ आप लोगों को पता है। आगे बढ़ते हैं। चौथा सवाल है कि quarantine अफसाने में सफाई का काम करने वाले भागो का पूरा नाम क्या है? जवाब में लिखा हुआ है कि quarantine अफसाने में सफाई करने वाले भागो का पूरा नाम विलियम भागो है। पांचवा सवाल, भागो के घर प्लेग से किसकी मौत हो गई? तो भागो के घर प्लेग से बीवी, भागो की बीवी की मौत हो जाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। छठा सवाल, quarantine को दोज़ख किसने कहा? तो quarantine को भागो ने दोज़ख कहा था। वबा पर काबू पाने के बाद डॉक्टर को कौन सा ओहदा मिला? तो वबा पर यानी कि वबा जो था, महामारी आई हुई थी जिस बीमारी को लेकर, तो उस पर काबू पा लेने के बाद डॉक्टर को लेफ्टिनेंट कर्नल का दर्जा मिला था, याद रखिएगा, लेफ्टिनेंट कर्नल का ओहदा मिला। बेदी के पहले अफसानवी मजमुआ का नाम बताइए। जवाब में लिखा हुआ है कि बेदी के पहले अफसानवी मजमुआ का नाम दाना वदाम है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। quarantine अफसाने का मरकज़ी किरदार कौन है? मरकज़ी किरदार विलियम भागो है। ठीक है, ये हो गया मुख्तसर तरीन सवालात। अब स्टार्ट होगा मुख्तसर सवालात। तो देखिए, सबसे पहला सवाल है यहाँ पर कि quarantine किस शय का नाम है। quarantine किसी शय का नाम नहीं था और ना ही quarantine किसी बीमारी का नाम था, बल्कि quarantine उस वसी ज़मीनी रक़बे का नाम था जिसमें मुतअद्दिद बीमारी के ज़माने में बीमार लोगों को तंदुरुस्त अफसानों से कानूनी एतबार से अलग करके ला डालते थे डालते हैं ताकि बीमारी बढ़ने न पाए। और अगर quarantine में डॉक्टरों और नर्स का काफ़ी इंतज़ाम था, फिर भी मरीज़ों की कसरत से वहाँ आ जाने पर उनकी तरफ फ़र्दन फ़र्द तवज्जो नहीं की जा सकती थी। तो यहाँ पर बता देना है आप लोगों को कि quarantine किस चीज़ का नाम है। तो जैसा कि यहाँ पर बता भी दिया गया है, वैसे यहाँ पर टफ लफ्ज़ का यूज़ किया गया है, आप चाहे तो इसको अपने अंदाज़ में अपनी भाषा में लिख सकते हैं। quarantine ना ही किसी किसी शय का नाम है और ना ही किसी बीमारी का नाम है, बल्कि quarantine एक जगह का नाम है जहाँ पर प्लेग से पीड़ित व्यक्तियों को, प्लेग के जो मरीज़ थे उनको ले जाकर रखा जाता था। हालांकि वहाँ पर quarantine में डॉक्टर और नर्सों का काफ़ी इंतज़ाम था, फिर भी वहाँ पर मरीज़ जो है जाने से डरा करते थे क्योंकि वहाँ का जो माहौल था, एनवायरनमेंट, वो गंदा हो गया था। आप चाहे तो अपने ज़ुबान अपनी भाषा में लिख सकते हैं। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। दूसरा सवाल दूसरा सवाल है कि quarantine ज़्यादा अमवात का बायस क्यों हुई, यानी कि quarantine जो है ना, quarantine से ज़्यादातर लोगों की मौत क्यों हुई, ये आप लोगों को बताना है। तो quarantine ज़्यादा अमवात का बायस इसलिए हुई कि quarantine में बहुत से मरीज़ अपने ख़्वीश व अक़ारिब के नहीं रहने की वजह से हिम्मत हार बैठते थे। कई मरीज़ तो ऐसे थे जो दूसरों मरी दूसरे मरीज़ को अपने सामने मरते देखकर मर मौत से पहले ही मर गए। बाज़ औक़ात तो ऐसा हुआ कि कोई मामूली तौर पर बीमारी आदमी वहाँ के वबाई फ़िज़ा के जरासीम से ही हलाक हो गया और कसरत अमवात की वजह से आखिरी रसूम भी quarantine के मखसूस तरीके पर अदा हुई। ये सारी बात थी। quarantine में ज़्यादातर लोगों की मौत इसलिए हो जाती थी क्योंकि quarantine quarantine में जितने भी लोग रहते थे वो एक दूसरे के रिश्तेदार भी हुआ करते थे और अपने सामने किसी दूसरे व्यक्ति, दूसरे मरीज़ को मरते देख कर सामने वाला व्यक्ति भी मर जाया करता था। तो इस तरह की बातें हो गई थी। बहुत ही मतलब वहाँ का quarantine में एक डर सा बन गया था, नाम सुनकर लोग डर जाया करते थे।
तीसरा सवाल क्या है, डॉक्टर प्लेग से अपनी हिफाजत के लिए क्या करते थे? तो डॉक्टर प्लेग से, प्लेग नामक बीमारी से हिफाजत के लिए शाम को घर आने पर क्या करते थे? राम बालक साबुन, यहाँ पर कारबा कुछ लिख दिया गया है, गलत लिख दिया गया है, राम बालक साबुन से हाथ धोया करते थे। याद रखिएगा क्वेश्चन बड़ा ही इम्पोर्टेंट है, राम बालक साबुन से हाथ धोया करते थे, राम बालक, ठीक है, एक मिनट रुक जाए, राम बालक मैं लिख भी दे रही हूँ, राम बालक साबुन से धोया करते थे डॉक्टर साहब हाथ, और जरासीम कश मरकब से गरार गरारा किया करते थे, पेट जला देने वाले कॉफ़ी या फिर ब्रांडी पी लिया करते थे, फिर भी डॉक्टर के दिल व दिमाग पर प्लेग का खौफ सवार रहता। डॉक्टर साहब जब quarantine से वापस लौटते तो राम बालक साबुन से हाथ धोते थे, पेट जला देने वाली कॉफ़ी या फिर ब्रांडी पीते थे और गर्म पानी से गरारे किया करते थे। इतने सारे काम करते थे, फिर भी डॉक्टर साहब को ऐसा लगता था कि नहीं, शायद मुझको प्लेग हो गया है। ठीक है, ये सारी बात थी। आगे बढ़ते हैं, चौथा सवाल, बड़ी पादरी, बड़े पादरी जो थे लाबे रेवरेंड मुंतलाबे क्या कहते हैं? बड़े पादरी जो थे अक्सर ईसाई मज़हब के तबलीग के लिए quarantine के इलाके में आते रहते थे। वह पादरी लाबे कहते थे कि खुदावंद ईसा मसीह की तालीमात में से एक अहम तालीम यह है कि बीमारी की मदद में अपनी जान तक कुर्बान कर डालो। ये सारी बात जो आप यूँ कह सकते हैं, बड़े पादरी साहब जो है ना, ये तकरीर किया करते थे और प्लेग नामक बीमारी से बचने का उपाय भी बताया करते थे। ठीक है, पांचवा सवाल है कि डॉक्टर रफ्तार सेहत का नुस्खा देखकर क्यों खुश हो जाता था? तो जवाब में लिखा हुआ है कि वज़ीर बल्दियात ने एक अवामी प्रोग्राम में एक पतली सी छड़ी हाथ में ली और हाज़रीन को मुखातिब करते हुए उनकी तवज्जो उस सयाह लकीर की तरफ दिलाई जो दीवार पर आवेज़ा नक्शे में बीमारी के दिनों में सेहत के दर्जे की तरफ हर लम्हा बढ़ती जा रही थी। आखिर में उन्होंने नक्शे में वह दिन भी दिख, दिखाया जब डॉक्टर के ज़ेर निगरानी ज़ेर निगरानी में मरीज़ रखे गए थे और वह तमाम सेहत याब हो गए, इसलिए डॉक्टर सेहत का नक्शा देखकर बहुत ही खुश हो गए थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। छठा सवाल कि ज़रूरत से ज़्यादा ब्रांडी पीने का डॉक्टर पर क्या असर हुआ? तो ज़रूरत से ज़्यादा ब्रांडी पीने का डॉक्टर की सेहत पर यह असर हुआ कि उसका दिल धक धक करने लगा, नफ्स घोड़े की तरह दौड़ने लगी, डॉक्टर एक पागल की तरह इधर उधर भागने लगा। उसे यह भी शक होने लगा कि उस पर प्लेग के जरासीम का असर हो गया है और जल्द ही उसके उसके गले और रानों में गुलटियाँ नमूदार होंगी और वो बहुत सा बहुत सरासीमा और खौफ ज़दा हो गया था। मतलब कि डॉक्टर को एक पल के लिए ऐसा लगने लगा कि उसको भी प्लेग नामक बीमारी हो गई है। ठीक है, तवील सवालात स्टार्ट हो रहा है। पहला सवाल है कि अफसाना quarantine का खुलासा कीजिए, यानी कि quarantine नामक इस अफसाने में क्या बताया गया है, पूरी कहानी क्या है, इसको आप लोग को खुलासा कर देना है, बता देना है। जवाब में लिखा है कि ज़ेर निसाब अफसाना quarantine के अफसाना निगार मशहूर अफसाना निगार राजेंद्र सिंह बेदी हैं और यह उर्दू के अच्छे अफसाना अफसानों में शुमार किए जाते हैं। इस अफसाने में दो अहम किरदार डॉक्टर और भागो में जो बराबर अपने ज़िम्मेदारियों की अदायगी के दौरान पूरे अफसाने में आमने सामने होते रहते हैं। डॉक्टर एक तालीम याफ्ता किरदार है, जबकि भागो एक जाहिल और नाख्वांदा किरदार है। गरचा भागो का काम गलाज़त से भरा हुआ है और डॉक्टर के मुकाबले में बहुत ही कमतर किरदार है। इसके बावजूद भागो का किरदार क़ारीन को ज़्यादातर मुतासिर करता है। भागो जिस तरह अपने फ़र्ज़ की अदायगी में मशगूल रहता है, उससे डॉक्टर को भी अमल तहरीक मिलती है, जो किसी भी कारी पर अपना छाप छोड़ जाता है। भागो को इंसानों से मोहब्बत है, उसके दिल में इंसानों के लिए दर्द है, इसलिए प्लेग जैसा मुहलक मर्ज़ भी भागो को खौफज़दा नहीं कर सकता। भागो की बीवी की मौत हो जाती है, फिर भी वह मरीज़ों की खिदमत से पीछे नहीं हटता और मज़ीद इन्हमाक के साथ प्लेग को मिटाने में मसरूफ़ हो जाता है। भागो जब प्लेग के मरीज़ों के तकलीफ़ भागो जो है ना, भागो जब प्लेग की मरीज़ों की बेतकल्लुफ़ खिदमत करता है तो उस मरहले में डॉक्टर उससे पूछता है कि क्या इस मरी इसे मरीज़ों के साथ रहकर काम करते हुए डर नहीं लगता? भागो जवाब देता है कि आदमी के वक्त आने पर ही मौत आती है, आदमी को वक्त आने पर ही मौत आती है, इसलिए डरने की कोई बात नहीं, मौत जिस दिन आनी है आकर रहेगी। इस तरह भागो डॉक्टर को जवाब देकर कहानी को आगे बढ़ाता है। जिस तरह भागो प्लेग के मरीज़ों के दरमियान बेतकल्लुफ़ आता जाता है, उसी सूरत में उसकी मौत भी वाकई हो वाकई हो सकती थी, लेकिन कहानी को जारी रखने के लिए भागो का आखिरी वक्त तक ज़िंदा रहना ज़रूरी है, इसलिए वह ज़िंदा रहता है। ठीक है, इस कहानी में भागो सच में आखिर तक ज़िंदा रहता है। तो ये आप लोगों को लंबा चौड़ा आंसर लिख देना है। अब यहाँ से कवायद यानी कि ग्रामर का क्वेश्चन आप लोग के बुक में दिया गया है। सवाल क्या है कि दर्ज ज़ैल अल्फाज के ज़िद बताइए, यानी कि उल्टा शब्द लिखना है, उल्टा अर्थ लिखने वाला, उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द, यानी कि अपोजिट वर्ड लिख देना है। ज़्यादा का क्या होगा, ज़्यादा का उल्टा कम, तो लिख दीजिए यहाँ पर लिखा हुआ भी है कि ज़्यादा का उल्टा कम, शाम का सुबह, दोज़ख का उल्टा जन्नत, बीमार का ज़िद यानी कि उल्टा लफ्ज़ क्या होगा, सेहतमंद, खुशकिस्मती का बदकिस्मती, नेकी का बदी, करीब का बईद, हयात का मौत, खूबसूरत का बदसूरत। तो ये हो गया ज़िद लफ्ज़ यानी कि विपरीतार्थक शब्द, अपोजिट वर्ड। दूसरा सवाल ग्रामर से क्या पूछा गया है कि दर्ज वाहिद अल्फाज से जमा बनाइए, यानी कि एक वचन से बहुवचन बनाना है। ये सारे लफ्ज़ हैं जो कि एक वचन है, इनको बहुवचन यानी कि जमा बनाना है। तो देखिए यहाँ पर बना दिया गया है। सबसे पहला लफ्ज़ है वक्त। वक्त एक जमा है, वक्त जो है ना एक वाहिद लफ्ज़ है यानी कि एक वचन है, इसका जमा यानी कि बहुवचन प्लूरल होगा औकात। कदर का प्लूरल यानी कि जमा होगा अकदार, मर्ज़ का अमराज, कलमा का कलमात, एहसास का एहसासात, तस्वीर का तसावीर, मौत का अमवात, तबक़ा का तबक़ात, जज्बा का जज्बात, ख़याल का ख़यालात, रस्म का रसूम, तकरीर का तकारीर, तरकीब का तराकीब, शख्स का अशख़ास और हद का हुदूद। ठीक है, I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक तो चैप्टर नंबर थर्टी, तीस चैप्टर तक question answer कंप्लीट हो गया। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर थर्टी वन। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहला सवाल क्या है, kamil inqalab का तसव्वुर किसने पेश किया? Kamil inqalab chapter number thirty one यानी कि इकतीसवें चैप्टर का नाम है, जिसके राइटर है जयप्रकाश नारायण। और kamil inqalab यानी कि संपूर्ण क्रांति का तसव्वुर पेश किया था जयप्रकाश नारायण ने। ठीक है, तो ये ऑब्जेक्टिव में भी पूछ देता है, याद रखिएगा, इम्पॉर्टेंट है। जिस भी ऑप्शन में जयप्रकाश नारायण दे उसको धीरे से टिक कर देना है। दूसरा सवाल यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, इसको ज़रा मैं जूम कर दे रही हूँ। दूसरा सवाल पूछा जा रहा है कि जयप्रकाश नारायण किस रहनुमा की राह पर चलने की तलकीन करते थे? तो जयप्रकाश नारायण जो है ना गांधी जी के राह पर चलने की तलकीन करते थे। सबसे बोला करते थे कि गांधी जी की राह, राह पर चलो, अहिंसात्मक राह अपनाओ, हिंसा नहीं करना है, अहिंसात्मक तरीके को अपनाना है। तीसरा सवाल क्या है, जमहूरियत में यकीन होने के बावजूद, मतलब जमहूरियत में यकीन होने की वजह से जयप्रकाश नारायण का किस चीज़ में यकीन नहीं था? तो जमहूरियत, जमहूरियत में यकीन होने की वजह से जयप्रकाश नारायण को तशद्दुद में यकीन नहीं था, यानी कि हिंसा में यकीन नहीं था। ये अहिंसात्मक तरीकों को, को अपनाने को कहते थे। ठीक है, किस इनकलाब में तब्दीली की रफ्तार बहुत धीमी रहती है? तो पुरतशद्दुद इनकलाब में तब्दीली की रफ्तार धीमी रहती है। ये मैं आप लोगों को तशद्दुद क्या होता है, पुरतशद्दुद क्या होता है, जमहूरियत, kamil inqalab पूरा चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ। I hope आप लोग पढ़े होंगे, पढ़े होंगे तो समझ में आ ही रहा होगा, कोई दिक्कत ही नहीं है।
पांचवा सवाल है कि क्वांटिटी क्वालिटी में बदल जाती है, किसने कहा है? ये कार्ल मार्क्स ने कहा है, याद रखिएगा। वेदांत का फ़लसफ़ा विवेकानंद ने अमेरिका के किस शहर में पेश किया था? तो विवेकानंद ने अमेरिका के शहर शिकागो में वेदांत का फ़लसफ़ा पेश किया था। अब स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर सवालात, यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। पहला सवाल है कि kamil inqalab के बाद कौन कौन सी तब्दीलियाँ वाक़ई हो गई, सबक के हवाले से जवाब दीजिए। तो kamil inqalab के बारे में जयप्रकाश नारायण ने जिस तरह के ख़यालात का इजहार किया है और उनका जो ख़ुतबा kamil inqalab के उन्वान से हमारे निसाब में शामिल है, उसकी रोशनी में अगर इनकलाब की कामयाबी की मंजिल को पहुंच जाती है तो उम्मीद है कि समाजी हैसियत में नुमायाँ तब्दीली आएंगी। मुख्तलिफ़ किस्म की समाजी बुराइयाँ समाज से ख़त्म हो जाएंगी, जैसे छुआछूत, जात पात और फ़िरका वारियत जैसी बुराइयाँ ख़ुद ब खुद दूर हो जाएंगी। ये सारी घटना होगी अगर kamil inqalab सक्सेस होता है तो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दूसरा सवाल। दूसरा सवाल है कि जयप्रकाश नारायण ने बिला जहेज़ शादी के लिए क्या दलीलें दी हैं? तो जवाब में देखिए लिखा हुआ है, जयप्रकाश नारायण ने बिला जहेज़ शादी के लिए ज़ेर निसाब मज़मून kamil inqalab में कई दलाइल दिए हैं। शादी में तिलक लेने वाले लड़के वाले कहते हैं कि हम जब तक अपने लड़कों की शादी में तिलक जहेज़ नहीं लेंगे तो फिर अपनी लड़कियों को तिलक दहेज़ कैसे देंगे। इस सिलसिले में जयप्रकाश नारायण ने लड़के और लड़कियों के वालिदीन से ये कहना चाह रहे हैं कि आपके लड़के और लड़कियां जानवर या घोड़े बैल नहीं हैं कि उनका सौदा करके उन्हें फ़रोख्त कर दिया जाए, यानी कि उन्हें बेच दिया जाए, वो आपके औलाद हैं। ठीक है, ये सारी बात जो है ना बहुत ही अच्छे तरीके से बोले हैं और चैप्टर में मैं आप लोग को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई भी हूँ। आगे बढ़ते हैं, अभी तक आप लोग चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो वीडियो के इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पर क्लिक कीजिए, वहाँ पर आप लोगों को हर एक चैप्टर मिल जाएगा, पढ़ ज़रूर लीजिएगा। ठीक है, तीसरा सवाल है कि अमन और जमहूरियत एक सिक्के के दो पहलू हैं, जयप्रकाश नारायण कैसे इस नतीजे तक इस नतीजे तक ले जाते हैं, ये आप लोगों को बताना है। जवाब में लिखा है कि जयप्रकाश नारायण जब जमहूरियत में अमन की बात करते हैं तो कहते हैं कि अवामी जदोजहद की हुकूमत अमली का तकाज़ा यह है कि हम हम पर अमन रास्ते हम पर हम पर मैं बोल रही हूँ, सॉरी, हम पर नहीं, <laughs> देखिए जदो यहाँ से मैं पढ़ देती हूँ। अवामी जदोजहद की हुकूमत अमली का तकाज़ा यह है कि हम पुरअमन रास्ते को अपनाएं और इनकलाब की कामयाबी का इन्हिसार अमन पर है। अगर आप तशद्दुद का रास्ता अपनाएंगे तो आपका मुकाबिल सौ तशद्दुद कर सकता है, इसलिए अमन वक्त का तकाज़ा ये है तशद्दुद के ज़ोर पर इंतख़ाब होगा तो इसके नतीजे में कैसी जमहूरियत सामने आएगी। इसलिए बग़ैर अमन के साली और मजबूत जमहूरियत कभी सामने नहीं आ सकती। खुलासा यह कि अमन और जमहूरियत एक सिक्के के दो पहलू हैं। अमन के बग़ैर जमहूरियत का तसव्वुर मुमकिन ही नहीं है, ये बात कहा गया है। आगे बढ़ते हैं, चौथा सवाल, जयप्रकाश नारायण जो है ना पुरतशद्दुद इनकलाब पर पुरअमन इनकलाब को क्यों तरजीह देते हैं, ये आप लोगों को बताना है। जवाब में लिखा हुआ है, जयप्रकाश नारायण पुरतशद्दुद इनकलाब पर पुरअमन इनकलाब को इसलिए तरजीह देते हैं कि आलमी तारीख़ के पुरतशद्दुद इनकलाबात के तारीख़ गवाह हैं कि वह इनकलाब लंबे अरसे के जदोजहद के नताइज थे। नए तर्ज पर अमल करने में काफ़ी अरसा गुजर गया और रफ़्तार बहुत धीमी रही, पर पुरअमन इनकलाब में ढांचा की तब्दीली और नए तर्ज अमल साथ साथ चला करते हैं। इस तर्ज की यह खूबी है। इन तारीख़ी शवाहिद के बुनियाद पर जयप्रकाश नारायण का नज़रिया है कि अगर हिंदुस्तान में खुदा अगर हिंदुस्तान में खुद खुदा न खास्ता पुरतशद्दुद इनकलाब आता है तो उसे काफ़ी अरसा लगेगा, लेकिन पुरअमन इनकलाब फ़ौरन लाया जा सकता है और वह तकरीबन आ चुका है। मतलब ये अहिंसात्मक नहीं जाना, ये हिंसात्मक तरीके को नहीं अपनाना चाहते थे। हिंसात्मक तरीका अपनाना गलत है, ये जयप्रकाश का मानना था। इन्होंने कहा था कि अहिंसात्मक तरीका अपनाओ, यानी कि गांधी जी के रास्ते पर चलो और पुरअमन पुरअमन इनकलाब यानी कि जो अहिंसात्मक क्रांति है, शांतिपूर्ण प्रदर्शन से जो भी हम सरकार से अपनी बात मनवाना चाहते हैं वो मनवा सकते हैं। ये सारी बात जो है ना बताए हैं। मतलब कुल मिलाकर बात यह है कि जयप्रकाश नारायण जो है ना वो हिंसात्मक तरीके को नहीं अपनाने के लिए बोल रहे थे। ऐसा नहीं कि क्रांति करो और तोड़ फोड़ कर दो, लाठी चार्ज वगैरह हो जाए, मतलब ये हिंसात्मक तरीका अपनाना नहीं है। जयप्रकाश नारायण का कहना था कि अहिंसात्मक तरीका मत अपनाओ, अहिंसात्मक तरीका अपनाओ, यानी कि शांतिपूर्ण प्रदर्शन करो। ठीक है, तवील सवालात देखते हैं। पहला सवाल है कि इनकलाब की साइंस का क्या उसूल है। तो जवाब में लिखा हुआ है कि इनकलाब साइंस का बुनियादी उसूल यह है कि जिस जब तक पूरा समाज इनकलाब के लिए ज़हनी तौर पर तैयार नहीं होता है तब तक किसी मुल्क के समाज में कोई इनकलाब बरपा नहीं हो सकता। किसी भी समाज में जब नाइंसाफ़ी और तज़ादात का गलबा हो जाता है तो उसी की तह से इनकलाब की ज़मीन तैयार होती है। जब समाजी मसाइल तकलीफ़ हद तक पहुंच जाते हैं तो अवाम के अंदर बेचैनी पैदा हो जाती है और वह बेचैनी नए इनकलाब को जन्म देती है। जैसा कि कार्ल मार्क्स ने कहा था कि क्वांटिटी क्वालिटी में बदल जाती है। हालात में नुमायाँ तब्दीली की वजह से समाज में नए नए मसाइल पैदा होते रहते हैं। मुआशरती बदउनवानी के ताल्लुक़ से आज हम इसी सूरत हाल से दो चार हो रहे हैं जिसने हालात में नुमायाँ तब्दीली ला दी है और इनकलाबी तब्दीलियों इनकलाबी तब्दीलियों के लिए ज़मीन तैयार हो चुकी है, यह तब्दीली आने ही वाली है, वरना आज का ये समाज ढा समाजी ढांचा ही टूट कर बिखर जाएगा। तो ये लंबा चौड़ा बात बोले हैं कि जब तक समाज में तकलीफ़ नहीं होगी, मतलब समाज में उस भेदभाव जब तक जब स्टार्ट हो जाएगा ना, समाज में लोगों को जब तकलीफ़ मिलने लगेगा, मुश्किलें होने लगेगी, ऊंच नीच का भेदभाव हो जाएगा, जात पात को लेकर भेदभाव होने लगेगा, जब लोगों को तकलीफ़ों का सामना करना पड़ेगा तो वहीं से वहीं से इनकलाब की शुरुआत हो जाती है, यानी कि इनकलाब की ज़मीन तैयार होने लगती है। ठीक है, एक अलग से समाज के लोग, जिस समाज में जिन लोगों को मतलब तकलीफ़ दिया जाता है, ठीक है, जिनको मतलब नीची नज़रों से देखा जाता है, मतलब जिन लोगों के साथ भेदभाव किया जाता है जात पात को लेकर या फिर ऊंच नीच के भेदभाव, जो भी जिस तरह का भी भेदभाव किया जाता है और जिन लोगों को तकलीफ़ दिया जाता है, उन लोगों के अंदर एक तरह से इनकलाब की भावना आ जाती है और वहीं से क्रांति यानी कि इनकलाब की ज़मीन तैयार होने लगती है। ठीक है, और वही बात लंबा चौड़ा लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ तक तो हो गया चैप्टर नंबर, एक मिनट ये कैसा लिखा जा रहा है, चैप्टर नंबर कितना, थर्टी वन तक कंप्लीट हो गया। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है chapter number thirty two. Chapter number thirty two का question answer है, जो कि एक नज़्म है, shikaste_zinda_ka_khwab, जोश मलीहाबादी द्वारा लिखा गया ये नज़्म है, यानी कि चैप्टर नंबर थर्टी टू है, बत्तीसवां चैप्टर। मुख्तसर तरीन सवालात से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। पहला सवाल ही है कि shikaste_zinda_ka_khwab किसकी नज़म है, यानी कि किसने लिखा है। स्टार्टिंग में ही मैं आप लोगों को बताई कि shikaste_zinda_ka_khwab जो इस नज़म के राइटर हैं वो है जोश मलीहाबादी। ठीक है, जोश का असल नाम क्या है? तो जोश का असल नाम शब्बीर हसन खां है। तीसरा सवाल कि ज़िंदानी से क्या मुराद है? ज़िंदानी से मुराद है जेल में रहने वाला। जेल में रहने वाले जो आप बोल सकते हैं कैद खाने में रहने वाले कैदी को कहते हैं ज़िंदानी। ठीक है, जोश के पांच तसानीफ़ के नाम बताइए, यानी कि जोश का कोई भी पांच किताब जो कि उनका खुद का क्रिएशन हो उसका नाम बताना है। तो पहला है रूह अदब, दूसरा है नक्शो निगार, तीसरा है यादों की बारात, शोला व शबनम, हर्फ व हकायत। ये पांच जो है ना नाम बता दिया गया है। आप लोगों के बुक में भी बहुत सारा नाम दिया गया है, आप चाहें तो कोई भी पांच लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब पांचवा सवाल देखते हैं, shikaste_zinda_ka_khwab की ताबीर क्या है? तो shikaste_zinda_ka_khwab की ताबीर है मुल्क की आज़ादी। मतलब ये क्यों लिखा गया है? तो ये इस इस नज़म को लिखने का मकसद ही यही मुल्क की आज़ादी, मुल्क की आज़ादी मिलने वाली थी तब ये लिखा गया था। और जोश के हम असर तीन शुअरा के नाम बताइए और उनके मजमूआ कलाम का नाम भी लिखिए। तो पहला बताया गया है फैज़ अहमद फैज़ और इनका लिखा हुआ है किताब नक्श फरियादी। दूसरा है जमील मुजहरी, इनका लिखा हुआ है अक्स जमील। और तीसरे शायर का नाम है अमीक हनफी, इनका लिखा हुआ किताब का नाम है संग पैराहन। ठीक है, ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं मुख्तसर सवालात। सबसे पहला सवाल है कि क्या आपको इस बात से इत्तेफाक है कि शायर के तखल्लुस जोश और उनके शेरी मिजाज से कोई मुनासिबत है? ये आप लोग को बताना है। आगे बढ़ते हैं तो चलिए जवाब देख लेते हैं। क्वेश्चन आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि क्वेश्चन क्या पूछना चाह रहा है। क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि क्या आपको इस बात से इत्तेफाक है कि शायर का जो तखल्लुस है जोश, ठीक है, जोश जो तखल्लुस है, जोश तखल्लुस और उनकी शायरी मिजाज से कोई मुनासिबत है, कोई आप आपको क्या लगता है कि जोश जो तखल्लुस है और जो जोश शेर व शायरी लिखते हैं उनसे कोई रिलेट रिलेशन है, ये आप लोगों को बताना है। जवाब देखते हैं। हाँ, हमको इस बात से इत्तेफाक है कि शायर के तखल्लुस जोश और उनकी शायरी मिजाज से बहुत हद तक मुनासिबत है। मिसाल के तौर पर जोश के ज़ेर निसाब नज़्म shikaste_zinda_ka_khwab को ही लीजिए कि पूरी नज़्म में जोश व जज्बा से भरी हुई है। यानी कि जोश जो तखल्लुस है उसका संबंध जोश मलीहाबादी की शेर व शायरी के मिजाज से भी है। मतलब यहाँ पर क्वेश्चन यही पूछा गया है कि क्या आपको इस बात से इत्तेफाक है कि शायर का जो तखल्लुस है जोश, उनकी शायरी मिजाज से कोई रिश्ता है, कोई संबंध है, क्या कोई रिलेशन है? तो बिल्कुल सही बात है। जिस तरह जोश तखल्लुस है, जोश मलीहाबादी का जो तखल्लुस है जोश, बिल्कुल उसी तरह उनकी शेर व शायरी भी होती है जोश से भरपूर, जोश और जज्बा से भरी हुई। इस नज़्म में अंग्रेज़ों की ग़ुलामी और मुजाहिदीन आज़ादी की क़ैद व बंद के ख़िलाफ़ एक इनकलाबी आवाज़ है, जिससे उनके जो जोशीले शेरी मिजाज का इजहार होता है। और एक मिनट रुक जाएं, इनकलाबी आवाज़ है जिससे उनके जोशीले शेरी मिजाज का इजहार होता है। और जो जोश खुद भी अपनी शायरी के बारे में फरमाते हैं कि मेरा नारा इनकलाब वो इनकलाब वो इनकलाब, यानी कि मेरा नारा क्या है, इनकलाब। ठीक है। दूसरा सवाल है कि ज़िंदा पर रेशा तारी होना, जंजीरों का टूटना, दीवारों के नीचे कैदियों का जमा होकर आज़ादी का परचम लहराने की तदबीरें करना, ये सारी बातें किस तहरीक का पता दे रही हैं? जवाब लिखा है कि मज़कूरा बाला शेरी इस्तिलाहात ज़िंदा पर रेशा तारी होना, जंजीरों का टूटना, दीवारों के नीचे कैदियों का आकर जमा होकर आज़ादी का परचम लहराने की तदबीरें करना, ये सारी बातें तहरीक आज़ादी का पता देती हैं। ठीक है, यानी कि आज़ादी का जो तहरीक है, आंदोलन है, उसका पता देती हैं। जब मुल्क में तहरीक आज़ादी अपने पूरे जोश व खरोश से चल रही थी, जहाँ एक मोहब्बत व मोहब्बत एक मिनट रुक जाए, जहाँ एक मोहब्बत वतन आज़ादी के मतवाले कैद व बंद के सूबियत झेल रहे थे और अपने जानों की कुर्बानियाँ दे रहे थे, वहीं दूसरी तरफ शुअरा हज़रात अपनी वतनी शायरी के ज़रिए आज़ादी के मतवालों के क़ल्ब को गरमा रहे थे और तहरीक की आज़ादी तहरीक आज़ादी तहरीक आज़ादी की, एक मिनट रुक जाएं, तहरीक आज़ादी की गर्मजोशी का यही मंज़र शायर जोश मलीहाबादी ने ज़ेर निसाब नज़्म shikaste_zinda ka khwab में पेश किया है। ये हो गया आंसर। तीसरा सवाल देखते हैं। तीसरा सवाल है कि जब आज़ादी के दीवाने परवाने हरकत में आ जाते हैं तो सुल्तान वक्त यानी कि कौम फ़रंग यानी कि फिरंगी का जो सुल्तान है, मतलब अंग्रेज़ों का सुल्तान, का चेहरा बेनूर क्यों हो जाता है। जब जवाब में लिखा गया है कि जब आज़ादी के दीवाने परवाने हरकत में आ जाते हैं तो सुल्तान वक्त यानी हुक्मरान अंग्रेज़ कौम का चेहरा इसलिए बेनूर हो जाता है कि जब आज़ादी के दीवाने जज्बे हैरत से सरशार हो जाते हैं तो वह दुनिया में कोई भी इनकलाब ला सकते हैं और किसी भी ज़ालिम व जाबर हुक्मरान हुक्मरानों के हुकूमत का तख्ता पलट कर सकते हैं। इनकलाब की आमद और तख्ते पलटने की तसव्वुर से हुक्मरान तबका के लोग घबराते हैं और उनका चेहरा हुक्मरानी से महरूमी के खौफ से बेनूर हो जाता है। ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं। चौथा सवाल है कि क्या उनको खबर थी ज़ेरो ज़बर रखते थे ज़रूर है मिल्लत को, उबलेंगे ज़मीं से मारेसिया बरसेंगी फलक से शमशीरें। दर्ज ज़ैल बाला शेर की रोशनी में दर्ज ज़ैल सवालात का जवाब दीजिए। यानी कि ये ये शेर उठा लिया गया है इस नज़्म से और इस शेर के ज़रिए ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। पहला सवाल पूछा गया है कि मारेसिया का मानी बताइए, तो जवाब में बता दिया गया है कि मारेसिया का मानी होता है काला सांप। और मुल्क और शमशीर का मुतरादिफ बताइए, तो मुल्क का मुतरादिफ होगा वतन, यानी कि मुल्क बोलिए फिर वतन बोलिए बात एक ही है। शमशीर बोलिए या फिर शान बोलिए बात एक ही है। शमशीर यानी कि तलवार, ठीक है। मिल्लत को ज़ेरो ज़बर रखते थे, इसका मतलब क्या हुआ? मुल्क के गद्दार मिल्लत को ज़ेरो ज़बर रखते थे। मुल्क को मिल्लत को ज़ेरो ज़बर कौन रखते थे, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। तो मुल्क के गद्दार जो है ना वो मिल्लत को ज़ेरो ज़बर रखते थे। ये हो गया आंसर। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तवील सवालात। सबसे पहला सवाल है कि जोश के शायराना खुसूसियात पर रोशनी डालिए। अब यहाँ पर जोश मलीहाबादी की जोश मलीहाबादी जो है ना उनकी शायराना खुसूसियात यानी कि उनकी शेर व शायरी में क्या विशेषताएं देखने को मिलती हैं ये आप लोग को बता देना है। चलिए जवाब में देख लेते हैं। जवाब में लिखा हुआ है कि हिंदुस्तान के तहरीक जदोजहद आज़ादी में जिन उर्दू शुअरा ने अमूम अमलन यानी अपने अमलन या अपने वतनी शायरी के ज़रिए हिस्सा लिया था उनमें हसरत मोहानी के बाद जोश मलीहाबादी की शख्सियत नहायत अहम है। जोश मलीहाबादी को इसी पस मंज़र में पैगंबर इनकलाब भी कहा जाता है। जोश मलीहाबादी जो है ना बुनियादी तौर पर फ़िक्री लिहाज से इनकलाबी शायर थे और सिनफ़ी लिहाज से नज़्म के शायर थे। उनके नज़मों में अच्छी खासी तादाद ऐसे नज़मों की है जिनका शुमार वतनी शायरी में किया जाता है। जोश ने अपनी इनकलाबी और वतनी नज़मों के ज़रिए मुल्क के नौजवानों के अंदर जज्बा हैरत पैदा करने की एक कामयाब कोशिश की है। तहरीक आज़ादी हिंद के जोश ने शऊर के हालात में हालत में अपनी निगाहों से देखा था। आज़ादी के मतवालों को तोपों के दुहाने आगे सीने सपर होते देखा है। जेलों के मज़लूम कैदों के आहबका गिर्या को उन्होंने न सिर्फ यह के देखा था बल्कि उन पर दर्द आवाज़ों को सुना था। और आखिर शायर ने वह दिन भी देखा जब आज़ादी की सुबह नमूदार हुई और अंग्रेज़ों के ज़िंदा की दीवारें ज़मीन बोस हो गईं और ज़ालिम व, जा, व जाबिर हुक्मरानों के चेहरे पर तकबीरों की गूंज और इनकलाब जिंदाबाद का नारा से बेनूर होने लगा। और उन चेहरों और आँखों की बेनूरी दरअसल अंग्रेज़ों के एक सदी तक हिंदुस्तान पर हुकूमत करने के बाद हुकूमत से महरूमी का इजहार था जो उनके चेहरों से ज़ाहिर हो रहे थे। ठीक है, ये लंबा चौड़ा आप लोगों को आंसर लिख देना है। ये यहाँ पर थोड़ा लंबा आंसर दे दिया गया है, आप लोग चाहे तो इसको शॉर्ट कर सकते हैं, छोटा करके लिख सकते हैं। यहाँ तक हो गया चैप्टर नंबर थर्टी टू तक कंप्लीट, चैप्टर नंबर थर्टी टू तक कंप्लीट हो गया। अब लास्ट चैप्टर बचा हुआ है चैप्टर नंबर थर्टी थ्री यानी कि तैंतीसवां चैप्टर। अंत तक बने रहिएगा और सारे क्वेश्चन आंसर को ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तैंतीसवें चैप्टर का नाम है क्या, आवारा, जिसके राइटर है इसरारुल हक मिजाज। और सबसे पहला सवाल यहाँ पर पूछा जा रहा है कि क्या शायर सड़कों पर आवारा फिर रहा था? तो जी हाँ, बिल्कुल, शायर सड़कों पर आवारा फिर रहा था। दूसरा सवाल क्या पूछा गया है, शायर किसे मोती की लड़ी कहता है? तो शायर जो है ना फुलझड़ी को मोती की लड़ी कहता है, फुलझड़ी को। ठीक है, उसके बाद से तीसरा सवाल क्या है, तीसरा सवाल यहाँ पर है कि क्या रात शायर को वीराने में चलने की दावत देती है? तो बेशक जी हाँ, रात शायर को वीराने में चलने की दावत देती है कि ए दोस्त चल किसी वीराने में चलते हैं। ठीक है, एक तूफ़ान बला, एक तूफ़ान बला किसके लिए मुंतज़िर है? तो एक तूफ़ान बला जो है ना शायर के लिए मुंतज़िर है, यानी कि शायर की इंतज़ार कर रही है एक बला की तूफ़ान। ठीक है, क्या वह सारा कसर सुल्तान फूंक देना चाहता है? तो हाँ जी हाँ बिल्कुल, शायर सारा कसर सुल्तान फूंक देना चाहता है। क्या आवारा एक पुरअसर नज़्म है? जी हाँ बिल्कुल, आवारा एक पुरअसर नज़्म है। क्या इस नज़्म का उन्वान दुरुस्त है? बेशक इस नज़्म का उन्वान दुरुस्त है। ठीक है, आठवां सवाल क्या है कि क्या एक तरक्की पसंद शायर थे? क्या मिजाज जो थे वो एक तरक्की पसंद शायर थे? तो जी हाँ, मिजाज एक तरक्की पसंद शायर थे। क्या उर्दू की रूमानी शायरी में मिजाज का नाम रोशन है? बिल्कुल हाँ, उर्दू की शायरी में, उर्दू शायरी में, उर्दू शायरी में बोल रही हूँ, उर्दू की रूमानी शायरी में मिजाज का नाम रोशन है और काबिल तारीफ़ है इनका नाम। मतलब बहुत अच्छा, बहुत ही अच्छी नज़्म आप यूँ कह सकते हैं। इनका जो लिखने का जो भी फीलिंग्स था ना, ये अपने शेर व शायरी में डाल दिया करते थे, जो भी ये फील करते थे, ये बहुत बड़ी खूबी थी। और लेकिन इनकी मतलब आप यूँ कह सकते हैं बैड हैबिट जो था वो ये था कि शराब बहुत ज़्यादा पीते थे, ये इनकी क्वालिटी अच्छी नहीं थी।
इनकी बैड हैबिट आप यूँ कह सकते हैं। तो सबसे पहला सवाल मुख्तसर सवालात में देखते हैं। पहला सवाल पूछा जा रहा है कि रात हंस हंस कर शायर से क्या कहती है। जवाब में लिखा है कि रात हंस हंस कर शायर से ये कहती है कि ए दिल के गम पालने वाले और दिल के वहशत वाले शायर, अपने गम और वहशत की कश्मकश से बाहर निकलो और इससे निजात हासिल करो। निजात हासिल करने का तरीका यह है कि रात के वक्त शहर की जगमगाती और जागती सड़कों और झिलमिलाते कुमकुमों का नज़ारा करो। आसमान पर तारों का जाल और किसी टूटे हुए तारे की फुलझड़ी, गर्ज़ के शहर की रातों का हर नज़ारा शायर के जज्बात को मुश्ताल एक मुश्तमिल मुश्तमिल करता है और ख़ुद रात भी शायर को रुसवाई वाले अमल करने का दावत देती है। ये सारी बात कही गई है। दूसरा सवाल है कि इस नज़्म में शायर का किरदार कैसा है। तो इस नज़्म में शायर का किरदार एक कल्ब मुज़्तर की तरह है। शायर नामुआफ़िक सूरत हाल की गिरफ्त में है और वह अपने गम और अपने वहशत के असबाब पर महज़ इशारे से काम लेता है। शायर अपने अंदरूनी गुस्से, तिलमिलाहट और पछतावे, पेशमानी और परेशानियों की मुख्तलिफ़ किस्में तख्लीक की है, जिनकी जलवगरी नज़्म के हर बंद में तेज़ व तंदलब व लहजे के साथ ज़िंदा और मुतहर्रिक महसूस की जा सकती है। ये सारी बात है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल कि एक महल के आड़ से निकला वह पीला महताब, शायर ने ये बात क्यों कही है? तो शायर ने ये बात इसलिए कही है कि सूरत हाल की संगीनी और नामुआफ़िक हालात शायर को मजबूर करते हैं कि वो अपना अहद तोड़ने के ख़्याल के साथ वह क्या कर सकता है या क्या करेगा, इसके मुताल्लिक़ वह अपने इरादे का इजहार करता है। मुमकिन है कि वह और उसका इरादा एक महल और उसके आड़ से निकलने वाले पहले महताब की तरफ हो और उसको अपना इरादा इरादा मुल्ला के इमामा, एक एक मिनट, इरादा मुल्ला इरादा मुल्ला के इमामा और बनिए की किताब मुफलिस की जवानी और बेवा औरत के शबाब की तरफ फीका, बेजान और बेनिसात और बेतौकीर नज़र आता है। ये सारी बात है, ये हो गया आंसर। चौथा सवाल देखिए, शायर किन चीज़ों को नोच लेना चाहता है? जवाब में है कि शायर मुर्दा चांद तारों को नोच लेना चाहता है, वह चांद तारों के तमाम किनारों को नोच लेना चाहता है। शायर नामुआफ़िक हालात के इस कदर शदीद गिरफ्त में है कि वह एक दो के ज़िक्र तक महदूद नहीं रखना चाहता, बल्कि सारी दुनिया के चांद तारों और चमक दमक को नोच लेना चाहता है। ये पूरी जो है ना, पूरी मतलब आप यूँ कह सकते हैं शायर के साथ किस तरह के वाक़े पेश आ रहे हैं, ये हर एक चीज़ मैं आप लोगों को जब चैप्टर पढ़ा रही थी तो बताई हूँ शायर के साथ क्या क्या हो रहा है, किस तरह की बेचैनी और किस तरह की तिलमिलाहट शायर के साथ देखने को मिल रही है, ये हर एक चीज़ बता चुकी हूँ आप लोगों को, चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ और आप लोगों को पता भी होगा। नहीं पढ़े हैं तो फिर से मैं बोल दे रही हूँ, चैप्टर पढ़ लें, ठीक है। पांचवा सवाल है कि अस्र हाजिर के चंगेज़ के साथ वह क्या सलूक करना चाहता है।
शायर मौजूदा दौर के चंगेज़ के हाथों से उसका हथियार छीन लेना चाहता है और उसका खंजर तोड़ देना चाहता है। उसके ताज पर जो जम जो दमकता हुआ पत्थर है वह उसे भी तोड़ देना चाहता है। शायर ये कहन कहना शायर का यह कहना है कि इस ज़ालिम व जाबिर चंगेज़ के खंजर को तोड़ने की हिम्मत अगर दूसरों में नहीं है तो मैं ही आगे बढ़कर इस खंजर को तोड़ देना चाहता हूँ। ठीक है, छठा सवाल कि शायर ने ख़ुद को नाशाद और नकारा नाशाद और नाकाम क्यों बताया है? तो शायर ने अपने आप को नाशाद और नकारा इसलिए कहा है कि वह नामुआफ़िक हालात से घबराया हुआ है, इसलिए इस परेशानी में वह अपने गम अपने गम दिल को, वहशत दिल को पुकारता है और कहता है कि शहर के रात की रंगीनियाँ और इन रंगीनियों में नाशाद और नकारा बना हुआ हूँ, जिसका नतीजा यह है कि जगमगाती सड़कों पर मैं आवारा फिर रहा हूँ। ये हो गया इसका आंसर। सातवां सवाल कि शायर के दिल में गम और वहशत क्यों है? तो शायर के दिल में गम व वहशत इसलिए है कि वह नामुआफ़िक हालात के नामुआफ़िक हालात के थपेड़ों का शिकार है। यहाँ पर थोड़ा अजीब सा लफ्ज़ का यूज़ किया गया है। नामुआफ़िक हालात के थपेड़ों का शिकार है, वह जिस कश्मकश में मुब्तला है उससे निजात हासिल कर लेना चाहता है। रात की जगमगाती जागती सड़कें, झिलमिलाती कुमकुमे आसमान पर तारों का जाल और किसी टूटे हुए तारों की फुलझड़ी, गर्ज़ के शहर की रात का हर मज़हरा शायर को मुश्तगल कर देता है और यही वजह है कि शायर के दिल में गम और वहशत पैदा हो गई है। ठीक है, ये हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर। क्वेश्चन नंबर एट है कि रात के वक्त शहर के क्या क्या मंज़र होते हैं? तो रात रात के वक्त शहर के मनाजिर पर रौनक होते हैं। एक मिनट रुक जाएं। रात के वक्त शहर के मनाजिर पर रौनक होते हैं और उसके नज़ारे किसी शख्स के भी जज्बात को मुतासिर कर सकते हैं और हर कोई अपने दिल की हालत के मुताबिक जज्बाती रद्द-अमल का इजहार करता है। किसी शख्स के लिए ऐसी रातें हसीन और मेहरबानी होती हैं तो किसी के लिए यही रातें संगीन और जज्बात को मुश्तग़ल करने वाली होती हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तवील सवालात। पहला सवाल है कि इस नज़्म के शायराना खूबियाँ वाज़ेह कीजिए। शायराना खूबियाँ वाज़ेह कर देना है आप लोगों को, जवाब में लिखना है। जवाब में लिखा हुआ है कि ज़ेर निसाब नज़्म आवारा मशहूर तरक्की पसंद शायर इसरारुल हक मिजाज की तख्लीक है। इस नज़्म में शायर ने रंगीन रातों के मनाजिर को पेश किया है। रात की रंगीनी किसी के लिए खुशियों का पेशा खेमा है तो किसी मजबूर के लिए यही रातें मुसीबत भी बन जाती है। शायर जिस तरह नामुआफ़िक हालात से दो चार है उसके लिए यह रंगीन रातें जज्बात को मुश्तइल करने वाली हैं। शायर इसी किस्म की एक रात के मनाजिर को पेश करते हुए अपने ज़ाती तजुर्बा और मुशाहिदा पेश किया है। शायर बार बार अपने दिल के गम और उसकी वहशत से मुखातिब है और वह जिस कश्मकश में मुब्तला है उससे निजात हासिल करना चाहता है। ये हो गया आंसर। और ये आगे भी लिखा गया है, आप लोग चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब मैं ही पढ़ दे रही हूँ, अब इतना सा है तो बचा हुआ है तो पढ़ ही दे रही हूँ। वैसे इतना लंबा चाहे तो आप लोग लिख सकते हैं, नहीं तो इसको शॉर्ट कट करके लिख सकते हैं। शायर इस सूरत हाल की सख्त गिरफ्त में है, वो अपने गम और अपनी वहशत के असबाब पर महज़ इशारे करता है। ये सारी बात वही लिखी गई है, अपने अंदरूनी गुस्से और तिलमिलाहट, पछतावे, पेशमानी, ये सब जो है ना शायर के अंदर भरा हुआ है। ये लंबा चौड़ा आप लोग को आंसर लिख देना है। तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का टोटल छः चैप्टर, यानी कि 28 से लेकर 33 तक के चैप्टर का सारा रिटन क्वेश्चन। आज के इस वीडियो में टोटल 33 चैप्टर तक का सब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। और कितना बचा हुआ है? और सात चैप्टर बचा हुआ है। सोचिए मात्र सात चैप्टर, उसके बाद से ऑब्जेक्टिव स्टार्ट होगा और बहुत जल्द हम लोग सात चैप्टर को कंप्लीट करेंगे और फटाफट ऑब्जेक्टिव स्टार्ट करेंगे। तो बस आप लोग मोटिवेशन बढ़ाइए, जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर कीजिए। लाइक एक ही बार करना होता है, लाइक एक बार करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, आप लोग के जितने भी रिश्तेदार हैं, छोटे बड़े भाई बहन, जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। प्लस अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।